माफ़ी चाहूँगी दोस्तों, तबीयत ख़राब होने की वजह से पिछले कुछ दिनों तक मेरी वीडियोस नहीं आ पाई, लेकिन आज मैं लेके आई हूँ बहुत ही बेसिक से यूज़फुल kitchentips जो आपको बेहद पसंद आएँगे। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले प्लीज़ कमेंट में ये ज़रूर मेंशन कर दीजिएगा कि देश के किस कोने से आप मेरा वीडियो देख रहे हैं। तो आइए बढ़ते हैं आज के पहले टिप की ओर। दोस्तों, बहुत बार ऐसा होता है कि हमसे सब्जी में नमक तेज़ हो जाता है और इतना ज़्यादा तेज़ हो जाता है कि उसे फीके चावल, फीकी रोटी या फिर दही भी डाल के खाते हैं ना, तब भी वो सब्जी खाई नहीं जाती है क्योंकि वो नमक से बहुत ज़्यादा खारी हो चुकी होती है। उस सब्जी को ना ही हम फेंक सकते हैं और ना ही इतना टाइम है कि दूसरी सब्जी बना लें। तो दोस्तों, ऐसे में एक छोटी सी टिप है जो हर हाउसवाइफ को हमेशा पता होनी चाहिए। अगर सब्जी गर्म है तो ठीक है, अगर सब्जी गर्म नहीं है तो सबसे पहले सब्जी को अच्छे से गर्म कर लीजिए। जितने सब्जी गर्म होती है इतने दूसरी तैयारी कर लेते हैं। जो आटा हम लगाते हैं रोटी बनाने के लिए, उस आटे से एक लोई जो है ना तोड़ लेते हैं रोटी जितने साइज़ की, और दोनों हाथों की हथेली में थोड़ा सा ना देसी घी लगाएँगे। अब देसी घी लगा करके इस रोटी वाले पेड़े को अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे और इसी तरह से हमें तीन से चार बार करते हुए इस रोटी की लोई को थोड़ा सा ना टाइट कर लेना है। रोटी की लोई जितनी ज़्यादा टाइट होगी नमक ये उतना ही ज़्यादा सोख सकेगी। रोटी की लोई बनने के बाद बीचों बीच इस तरह से इसके अंदर गड्ढा कर देंगे। अब गरम सब्जी के अंदर इस पेड़े को डाल देंगे। पेड़े को डालने के बाद हमें तब तक गैस चालू रखनी है जब तक सब्जी में उबाल आना आ जाए, और जैसे ही सब्जी खोलने लगे तभी के तभी गैस का फ्लेम ऑफ करके इसे ढक देंगे और जब तक सब्जी पूरी तरह से ठंडी नहीं हो जाएगी इस पेड़े को बाहर नहीं निकालेंगे। तो दोस्तों, ये मेरा नहीं बहुत ही पुराना दादी नानी के ज़माने का तरीका है सब्जी में तेज़ नमक को कम करने के लिए। मैं इसे एक बार नहीं बल्कि सौ बार ट्राई कर चुकी हूँ और मुझे बहुत ज़्यादा कारगर लगती है, तो ही मैंने आपके साथ शेयर की है। इससे क्या होता है ना, ये जो लोई हम घी वाली लोई इसके अंदर डालते हैं ना, ये सारा का सारा नमक सोख लेती है। अब इस लोई को भी आप फेंकेगा मत, ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है खाने में। आपने दाल वाली बाटी तो सुनी होगी ना, बिल्कुल सेम ही वैसी लगती है। इसे छोटे छोटे पीस में कट कर लीजिएगा, ऊपर से खूब सारा देसी घी डालिएगा, जो भी सब्जी बनाई है ना उसे डाल करके खा जाइएगा। ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो उम्मीद करती हूँ ये वाली ट्रिक आपको बेहद पसंद आएगी, आप इसे ज़रूर ट्राई करेंगे। इसी के साथ बढ़ते हैं आज के नेक्स्ट टिप की ओर। दोस्तों, कुछ लोगों के साथ ये प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा होती है। जब भी वो आटा लगाते हैं तो आटा परात में बहुत ज़्यादा चिपक जाता है, ना ही परात देखने में अच्छी लगती है और इसे आटा भी बहुत ज़्यादा वेस्ट होता है। तो आज लेके आई हूँ एक ऐसी छोटी सी टिप जिससे आपका परात में आटा बिल्कुल भी नहीं लगेगा। और ये टिप उन लोगों के लिए तो बहुत ज़्यादा यूज़फुल है जो बिगिनर्स हैं, जिन्होंने किचन का काम अभी नया नया करना शुरू किया है। तो आपको करना क्या है, जिस भी बर्तन में आप आटा लगा रहे हैं ना, मैंने परात ले ली है, उसके बीचों बीच आपको थोड़ा सा नमक रख देना है और साथ में रखना है सिर्फ एक से दो बूंद घी और इस सोल्यूशन को पूरी परात में अच्छे से फैला लेना है। और आटे में नमक डालते वक्त ध्यान रखिएगा कि नमक थोड़ा सा कम ही डालें, क्योंकि थोड़ा सा नमक आप पहले ही परात पे लगा चुके हैं। तो यहाँ पे आप कोई भी आटा ले लीजिए, मैं सिंपल गेहूँ का आटा ले रही हूँ, आप चने का, बेसन का या कोई भी आटा जो लगाना चाहते हैं उसे लगा लीजिए। तो दोस्तों सबसे पहला तरीका तो यही रहेगा कि आटा ना चिपके, सबके इसके जो है ना परात के ऊपर ही जो है ना नमक और घी की लेयर बना दी जाए। और दूसरा टिप ये है कि पानी जो है ना थोड़ा थोड़ा करके डालिए। कुछ लोग मैंने देखा है कि जल्दी आटा लग जाए, इस चक्कर में एक साथ में बहुत सारा पानी डाल देते हैं, उससे आटा तो लग जाता है लेकिन आटे में लोच भी अच्छे से नहीं आता है और जो है ना आटा बहुत ही ज़्यादा हाथों पे और परात पे चिपक जाता है। इस तरीके से जब आप आटा लगाएँगे ना तो आप खुद फ़र्क महसूस करेंगे। आटा लगने में हो सकता है आपके कुछ सेकंड ज़रूर फालतू लग जाएँ, लेकिन आटा बहुत ही ज़्यादा चिकना लगेगा, बहुत ही अच्छा उसमें लोच आएगा। और इस आटे से जब आप रोटियाँ बनाएँगे ना तो एक एक रोटी आपकी फूल जाएगी। आप हाथ देख सकते हैं कि आटा बिल्कुल भी हाथ पे नहीं चिपका है। अब दोस्तों एक टिप मैं और शेयर करूँगी, जब आटा आपका पूरी तरह से लग जाए ना तो सिर्फ दो से तीन बूंद घी की परात में फैला करके उससे इस आटे को लोच दीजिएगा। इस आटे की रोटियाँ आपकी आप दो दिन बाद भी खाएंगे ना तो नरम मुलायम बनी रहेगी। आटा आप खुद देख सकते हैं और परात देख सकते हैं, दूसरा मेरा हाथ देख सकते हैं, ज़रा सा भी आटा मेरे हाथ पे नहीं चिपका है। तो बहुत ही ज़्यादा काम आने वाली टिप है, एक बार ट्राई करके ज़रूर देखिएगा। बढ़ते हैं आज के नेक्स्ट टिप की ओर। दोस्तों जब भी हम लोग भिंडी खरीद के लाते हैं तो धोने के बाद सूखने के लिए छोड़ देते हैं, लेकिन क्या होता है ना, मौसम इतना ज़्यादा गर्म है कि थोड़ी देर में ही भिंडी इस तरह से नरम नरम होने लगती हैं। I mean नरम भिंडियों को काटना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। तो छोटी सी ट्रिक है दोस्तों जिससे आप अपना जो है ना ये काम भी कर सकते हैं, यानी इन नरम भिंडियों को टाइट बना सकते हैं। जितनी भी भिंडी आपको एक बार में बनानी है उतनी भिंडी को प्लेट में रख करके पंद्रह मिनट के लिए फ्रीज़र में रख दीजिए। फ्रीजर में से निकालने के बाद आप नोटिस कीजिएगा भिंडी बहुत ज़्यादा टाइट हो जाएंगी। बस आपको ये करना है कि हाथ थोड़ा सा फटाफट से चला करके इन्हें कट कर लेना है, क्योंकि जब तक इसके अंदर ठंडक है तब तक ये भिंडियाँ टाइट है। जैसे ही ठंडक खत्म होने लगेगी भिंडियाँ फिर से नरम पड़ने लगेंगी, तो आपका तो काम चल ही जाएगा ना। हाथ थोड़ा सा तेज़ चला करके भिंडियों को काट लीजिए। तो उम्मीद करती हूँ ये वाली ट्रिक भी आपको बेहद पसंद आएगी। दोस्तों इस तरह की कोल्ड ड्रिंक वाली बोतल गर्मियों में हर घर में बहुत ज़्यादा आती हैं। कोल्ड ड्रिंक की, सोडा की, रिमझिम की और अरोड़ा लेमन की और भी बहुत सारी तरह की इस तरह की बॉटल्स आती रहती हैं। हम लोग क्या करते हैं, पीते हैं, फेंक देते हैं, लेकिन आज इन्हीं बॉटल्स को यूज़ करके हम बहुत ही ज़्यादा क्यूट सी और बढ़िया सी चीज़ बनाने वाले हैं। तो यहाँ पे मैंने दो बड़ी बोतल ली हैं, दो छोटी बोतल ली हैं और उन्हें इस तरह से कट कर लिया है। कट करने के बाद हल्का सा ना इनके मुंह वाली जगह को प्रेस पे हल्का सा लगा लिया ताकि इनकी शार्पनेस ख़त्म हो जाए, हाथ में लगने का डर ना रहे। तो यहाँ पे मैंने दो बड़ी बोतल, दो छोटी बोतल ली है, मैं आपको बता चुकी हूँ। अब इनका मैं क्या करूँगी वो मैं आपको दिखा देती हूँ। और जो इनका मुँह वाला हिस्सा है ना, इसे मैं, मैं फेंकूँगी नहीं, एज ए फनल यूज़ कर लूँगी। कोई तेल डालना है, पानी डालना है तो ये बहुत ही ज़्यादा काम दे देती हैं। तो यहाँ पे मैंने जो है ना ग्लू गन ली है, ग्लू गन से छोटे वाले ग्लास को बड़े वाले ग्लास पे इस तरह से अटैच कर लिया है।
तो देखने में आपको थोड़ा सा कंफ्यूजिंग ज़रूर लग रहा होगा दोस्तों, लेकिन जब एक बार आप बना लेंगे ना तो आपको बनाने में ये बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार भी लगेगा, आसान भी लगेगा। और दूसरे वाले कप के ऊपर भी ग्लू गन लगा करके मैंने बड़े वाले कप से अटैच कर लिया है। अब दोस्तों मेरे साथ ना क्या हुआ कि ना दो बड़े ग्लासेस, छोटे ग्लासेस अच्छे से अटैच नहीं हो पाए, तो मैंने ना तीन चीज़ों का सेट बनाया, दो बड़े ग्लास, एक छोटा वाला ग्लास, और उसके बाद एक्रेलिक जो कलर होते हैं ना, स्केच कलर्स, उनसे ना इस तरह से ना आर्ट वर्क कर दिया। तो ये आर्ट वर्क जो है ना मैंने नहीं किया, मेरे बेटे ने किया है, तो ये उसी के हाथ है छोटे छोटे जो आप देख रहे हैं। तो दोस्तों मेरा कहने का मतलब ये है कि जो बॉटल्स वेस्ट पड़ी थी, कूड़े के डब्बे में हम फेंकने ही वाले थे, उनसे बहुत ही प्यारा सा शो पीस बन जाएगा। इस शो पीस में आप जो है ना बच्चों के ना स्टेशनरी रख सकते हैं, बाथरूम में रख सकते हैं, इसमें टूथब्रश, पेस्ट वगैरह किचन में रख सकते हैं, या फिर मेहमान आए तो उनके लिए इसमें थोड़ी थोड़ी कैंडीज़, चॉकलेट टॉफ़ीज़ रख सकते हैं, कोई भी चीज़ रख सकते हैं। देखने में बहुत ज़्यादा बढ़िया लगता है और बिल्कुल भी इसे हाथ नहीं कटेंगे क्योंकि एजिस को हमने जो है ना प्रेस पे रख करके ना सॉफ्ट कर लिया है और क्यूट कितना लग रहा है आप देख सकते हैं। तो दोस्तों छोटी छोटी क्रिएटिविटी है, यदि दिमाग लगा के करें ना तो बेकार चीज़ें काम आ जाती हैं और घर बहुत ही ज़्यादा डेकोर लगता है, जैसे कि शो पीस से लग रहा है। तो इस क्रिएटिविटी के लिए एक लाइक तो बिल्कुल बनता है। आइए देख लेते हैं आज का लास्ट टिप क्या है। दोस्तों क्या आप जानते हैं खाली फ्रिज भरे फ्रिज से ज़्यादा पावर कंज्यूम करता है और इसी रीज़न की वजह से हमारा बिजली का बिल भी ज़्यादा आता है। तो यदि आपको लगता है कि दो से तीन दिन तक भी आपका फ्रिज भरने नहीं वाला है और आप फ्रिज को बंद भी नहीं कर सकते हैं, तो इस जगह पे आप जो है ना खाली न्यूज़पेपर को फोल्ड करके रख दीजिए। और आपके पास न्यूज़पेपर नहीं है तो बच्चों की पुरानी नोटबुक और बुक्स भी आप इस जगह पर रख सकते हैं। इससे क्या होगा कि जो फ्रिज का टेम्परेचर है बैलेंस रहेगा और ये कम पावर कंज्यूम करेगा, इससे आपका बिजली का बिल कम आएगा। तो दोस्तों इसी के साथ एंड करते हैं आज का वीडियो। पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। फिर मिलेंगे नए टिप्स के साथ, तब तक के लिए ध्यान रखिए अपना।